सरहत पार से आए आतंकी अगले कुछ दिनों में बड़े आतंकी हमलों को अंजाम दे सकते हैं खोफिया इंपुट के मुताबिक आतंकियों की निशाने पर सुरक्षा बलों से जुड़ी इमारते भी हो सकती हैं आतंकी जम्मी डिबीजन में हमले को अंजाम देने की फिराकवे हैं माई पिछले दिनों में जम्मो कश्मीर में आतंकियों से सेना की चार बार मुत्फेड हुई है कठुआ में सेना ने इंकाउंटर में दो दहशत गर्दों को धेर कर दिया है उधर नौसेरा और रियासी के जंगलों में सेना का सर्च ओपरेशन जारी है कठुआ डूटा नौसेरा आतंक का अगला टागेट कहाँ जमू कश्मीर में टेरर अलर्ट है सुरक्षाबल आक्शन में है सर्च ओपरेशन चल रहा है ड्रोन से निगरानी हो रही है जमू कश्मीर की सड़कों पर बक्तर बंद गाडियां दोड रही है सेना और सुरक्षाबल बड़े ओपरेशन में जुटे हैं क्योंकि देश्चत गर्दों की टोली दीमक की तरह अपने बिलों में कई जुन बना कर बाहर निकली है सरहत पार से घुसपैट कराये आतंकियों के गिरोह जमू कश्मीर के जंगलों में घहत लगाए बैठे हैं अब तक चार इलाकी में आतंकियों की आहट के निशान मिल चुके हैं नौ जून से शुरू हुए टेरर अटैक में अब तक जो हुआ है वो खून खौलाने वाला है जमू कश्मीर में आतंकियों कैसे कायर हमले को अंजाम दे रहे हैं वो जानी है 12 जून की दुपहर जमू के राज़ौरी जिले में नौ शेरा में संदिद्धों को देखी जाने के बाद से सेक्यूरिटी फोर्स अलर्ट पर है नौ शेरा के कलाल इलाके की घेराबंदी कर सुरक्षा बल सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं 11 जून को आतंकियों ने भद्रवा पठानकूर्ट मार्ग पर चार राश्रुय राइफल्स और पुलिस की जोइंट चेक पोस्ट पर फाइरिंग की आतंकी हमले में पांच जवान और एक स्पेशल पुलिस आफिसर घायल हो गया 11 जून दैश्रत गर्दों ने जमू के हीरा नगर के सैदा सुखल गाओं में ग्रामीनों पर पानी नहीं देने पर फाइरिंग कर दी थी आतंकीों के खबर मिलने के बाद मौके पर पहुंचे डी आई जी और एसेसपी पर आतंकीों ने हैंड ग्रेनेड से हमला किया था 9 जून को जमू के कंदा इलाके में शिव खोडी से कटरा जा रही बस पर आतंकीों ने 25 से 30 राउंड फाइरिंग की थी जिसमें ड्राइवर को गूली लगने के बाद बस खाई में जागे दी 9 जून को हुए टेरर अटैक में 9 श्रत धानूं की मौत हो गई और 41 गायल हुए मतलब ये कि सरहत पार बैठे मौत के सौदागर बिलबिलाए हुए है पाकिस्तान की पालतू पल्टन भारत में कतलेया मचाने के लिए भीजी गई है मगर आतंकी आकाओं के फर्मान पर खून खराबे को कांट्राक लेकर जमू कश्मीर में घूम रहे आतंकियों का खात्मा भी उतनी ही तेजी से हो रहा है अब तक मारे गए देशरत गर्दों का सीधा कनेक्शन पाकिस्तानी खुपिया एजेंसी से जुरता दिख रहा है